खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए और एबीपी न्यूज को सब्सक्राइब कीजिए।
बिहार की कर लेते हैं। बिहार में एनडीए करिश्मा करने की तैयारी में है। जो अनुमान है, जिस जो सामने आया है एग्जिट पोल में, उसके मुताबिक बिहार में बीजेपी अपने कोटे की सभी 17 और एलजेपी अपने कोटे की सभी 6 सीटें जीतने जा रही है। एबीपी न्यूज के एग्जिट पोल में एनडीए को 40 में से 34 सीटें मिलने वाली है। ये एग्जिट पोल आपके सामने है। बीजेपी को 34 सीटें, congress के खाते में 6 और अन्य जो है वो शून्य पर अटका हुआ है। यानी गठबंधन congress के साथ जो आरजेडी है, वीआईपी पार्टी है, एचएएम पार्टी है, वो मिलकर 6 सीटें गठबंधन को और बीजेपी को 34 सीटें मिलने जा रही हैं। जो 6 सीटें कट रही हैं वो जेडीयू कोटे की हैं। तो हम आपको बता दें कि बिहार में बड़ी सफलता एनडीए गठबंधन को मिलने जा रही है, जो आंकड़ा एग्जिट पोल में निकल कर आया है। हालांकि विपक्षियों का ये कहना है कि ये जो आंकड़ा है वो नतीजे आने के बाद बहुत बदला हुआ होगा। मौसम वैज्ञानिक रामविलास पासवान हां ना करते हुए नजर आ रहे हैं। इस बार वो बीजेपी के साथ रहे हैं। रामविलास खुद चुनाव नहीं लड़े, बेटे चिराग को चुनाव लड़वाया। पासवान खुद राज्यसभा में जा सकते हैं। अब पासवान परिवार इस नीति पर काम कर रहा है कि फिर से मोदी सरकार बनी तो मंत्री चिराग पासवान बनेंगे। तो बड़ी खबर यह भी है इस समय की कि पासवान इस बार चिराग पासवान के लिए मंत्रिमंडल में जगह तय करना चाहते हैं। क्या कहना है वो सुनिए आप।
50 साल राजनीति में पूरा कर लेने के बाद इस बार खुद चुनाव में नहीं लड़ रहे थे रामविलास पासवान, लेकिन तिरासी जगहों पर हेलीकॉप्टर से उन्होंने दौरा किया। क्या हुआ एग्जिट पोल के नतीजे जो बताते हैं और जो आपने चुनावी दौरा किया उसमें क्या आपको समानता दिखी? क्या लगता है कि एग्जिट पोल के नतीजे सही हैं?
नहीं, बिल्कुल सही है। क्योंकि हमको लगता है कि इससे भी और अच्छा होगा कि चूंकि हम लोग जहाँ जहाँ गए थे तो वहाँ सब जगह पर जो लहर जो चल रहा था, और सबसे बड़ी बात थी कि जितना लहर शहर में था उससे भी ज़्यादा गांव में था, कि जो अनपढ़ लोग थे, बिना जो मतदाता थे, जो तो हमको लग रहा था कि जो उनके मन की भावना है वो बिल्कुल
देखिए, हमने देखा कि इस बार दलित वोट में टूट है, रविदास वोट में, मलाह वोट में, अति पिछड़े में।
वो तो देखिए, जितना बड़ा वोटर है कहीं ना कहीं टूट होता है, कहीं झूठ होता है, तो अब उसमें क्या कहिएगा। अब जैसे हमारे जैसे हमारा कैंडिडेट वहाँ था और गोपालगंज में तो एक तरफा दिया, तो इसलिए वो सबसे कोई पर ओवरऑल देखा जाता है ना, ओवरऑल देखा जाता है। और जिस तरीके से ये लोग महागठबंधन के लोग, खैर महागठबंधन तो था नहीं, गठबंधन भी नहीं था, सब जगह एक तरफ में इंटैक्ट लोग थे नरेंद्र मोदी जी के नाम पर, दूसरे तरफ में तो एक कोई मंच शेयर नहीं कर पाया एक दूसरे के साथ में। हम लोग तो पीएम जब आए तो कोई ऐसी मीटिंग नहीं थी जिस मीटिंग में दस शायद मीटिंग हुई थी उनकी कि सारे के सारे नीतीश जी, हम सारे के सारे सुशील मोदी, सब लोग हम लोग एक मंच पर थे। उनका कोई कोई जो है आया नहीं। लाहौर राहुल गांधी आता था, अपने घूमता था, तो बाकी तो कोई इनके जो महागठबंधन
इस बार चिराग पासवान, आपको लगता है कि रामविलास पासवान के बेटे हैं के नाम की जगह अब चिराग पासवान खुद का नाम इस्टेब्लिश कर पाएंगे?
नहीं नहीं बिल्कुल, बाप को, फादर को हमने शुरू में कहा था, फादर को तो सबसे ज़्यादा खुशी होती है कि जिस दिन कोई कहे कि पा-, रामविलास पासवान जो है चिराग पासवान के फा-, फादर हैं, तो इसलिए जो है, इसलिए आपने हमारा देखा
चिराग, अ-, अगर एनडीए की सरकार बनेगी तो चिराग मंत्री बनेंगे?
अब, अब पहले, पहले क्या कहते हैं कि ब-, अब आने समय देखते रहिए ना सब कुछ, तो इसलिए जो है
नहीं, इस बार मेरा सवाल सीधा है कि मौका मिला तो रामविलास पासवान मंत्री पद छोड़ेंगे, बेटे को बनाएंगे?
चिराग, चिराग होल एंड सोल है, चिराग पार्लियामेंट्री बोर्ड का चेयरमैन है, जो पार्लियामेंट्री बोर्ड का चेयर, पार्लियामेंट्री बोर्ड फैसला करेगा वही होगा।
वो फैसला आपके चाहे अपने लिए करे, लेकिन उन्हीं के फैसले पर सब कुछ होगा।
हाँ बिल्कुल, चिराग के फैसले पर होगा।
ये, अ, आपको लग रहा है कि आपके चिराग के क्षेत्र में जेडीयू के कुछ नेताओं ने, अ, बुरा प्रचार किया था, खिलाफ गए थे, क्या उनके खिलाफ में अनुशासनात्मक कार्रवाई होनी चाहिए?
नहीं, हमने देखा नहीं है, लेकिन नीतीश जी के नॉलेज में है। चूँकि वो तो नीतीश, आप नरेंद्र, कुछ नेता क्या नरेंद्र सिंह के संबंध में था, तो दो तीन को जो लोग थे जो अपने को समझते थे कि हमारे ही पॉकेट में वोट रहता है, तो वहाँ नरेंद्र सिंह थे, हमारे यहाँ हाजीपुर में भी कोई थे, एक आध दो को तो ये लोग थे तो अपना कर रहे थे, तो नीतीश जी को मालूम है, सारा किताब मालूम है।
और कुछ कहना चाहते हैं आप दर्शकों को इस चुनाव के बारे में?
नहीं, कुछ नहीं, चुनाव के विषय में बस हम एक ही चीज़ कहना चाहते हैं कि भाई चुनाव का जो है समय बड़ा खराब होता है, ये गर्मी का महीना नहीं होना चाहिए। लू आप लोग भी परेशान होते हैं, हाँ, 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 जहाँ जहाँ हम लोग तो खैर चलिए कम से कम ऊपर में छाया रहता है समझने के, लेकिन आप लोग जो मीडिया के लोग हैं वो तो सामने में धूप में बैठे रहते हैं, तो इसलिए जो है बहुत ख़राब महीना होता है।
इतना सारा, अ, चरण में नहीं होना चाहिए।
नहीं, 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 चरण की बात हम नहीं कर रहे हैं, हम तो कह रहे हैं कि इसको नवंबर में होना चाहिए, सब दल के लोगों को बैठना चाहिए और बैठ करके एक सहमति से क्या कहते हैं कि रास्ता निकालना चाहिए। या तो क्या कहते हैं कि अक्टूबर नवंबर, अक्टूबर नवंबर में हो, या कहते हैं फरवरी मार्च में होना चाहिए। ये जो है लू के महीना में जो है अप्रैल मई में नहीं होना चाहिए। ये क्या कहते हैं कि हमारे क्या कहते हैं, और इससे वोट का परसेंटेज बढ़ेगा। अभी वोट का परसेंटेज इतना होने के जागरूकता आई है लोगों में, अभियान भी चला है, लेकिन क्या है कि सब के बावजूद भी जो है वोट का परसेंटेज बहुत नहीं बढ़ रहा है कि भीषण गर्मी का महीना होता है।
गर्मी से निजात दिलाए। चुनाव आयोग से नीतीश कुमार भी कह चुके हैं कि इतने चरण, इतना लंबा समय में चुनाव नहीं होना चाहिए। लेकिन सबसे खास बात यह है कि कौन अगर एनडीए की सरकार बनती है तो क्या चिराग पासवान मंत्री बनेंगे इस बार? हमारे सहयोगी शैलेश के साथ प्रकाश कुमार, एबीपी न्यूज, पटना।